इस वीडियो के अंदर गाइस हम लोग रिव्यू करने वाले हैं आईसीआईसीआई बैंक के प्लैटिनम क्रेडिट कार्ड का, जिसको मैं पिछले एक साल से यूज़ कर रहा हूं। इसके फीचर और बेनिफिट्स बताऊंगा, साथ में बताऊंगा इसके जो पे बैक्स जो पॉइंट्स मिलते हैं वो काम कैसे करते हैं, कैसे आप लोग रिडीम वगैरह कर सकते हैं। जब आप एटीएम जाते हैं, जब आप क्रेडिट कार्ड से कैश विड्रॉल करते हैं तो ये कार्ड कितना चार्ज करता है, प्लस अगर आपने टाइम के ऊपर पैसा नहीं चुका है कितनी लेट फीस लगेगी, कितना इंटरेस्ट लगेगा, अगर आप अप्लाई करना चाहते हैं तो एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या क्या है, क्या क्या डॉक्यूमेंट्स की रिक्वायरमेंट रहेगी, क्या बिना डॉक्यूमेंट्स के क्या आप इस कार्ड को अप्लाई कर सकते हैं, लाइव पूरा प्रोसेस बताने वाला हूं। तो गाइस पूरा वीडियो यहां पे जरूर देखिएगा। तो गाइस सबसे पहले हम लोग बात करते हैं सिंपली इसके बेनिफिट्स की। तो देखिए कोई भी अगर क्रेडिट कार्ड होता है हमेशा उसकी ज्वाइनिंग फीस रहती है, लेकिन अच्छी बात यह है इस क्रेडिट कार्ड की यहाँ पे कोई भी ज्वाइनिंग फीस नहीं है। और सेकंड थिंग होती है एनुअल फीस, जो हर साल जो है कंपनी यहाँ पे आपसे चार्ज करती है। तो या गाइस यहाँ पे बैंक यहाँ पे एनुअल फीस भी आपका जीरो है और ये life time free credit card है। कई बार क्या होता है बैंक आपको ये बोलता है कि आपको पूरे साल भर में एक लाख रुपए स्पेंड करना है, दो लाख रुपए स्पेंड करना है, तब जाके ये आपकी जो एनुअल फीस होती है जो नॉर्मली पाँच सौ रुपये रहती है वो आपकी रिवर्सल होगी। लेकिन इस केस में ऐसा बिल्कुल नहीं है, आपकी ज्वाइनिंग और एनुअल फीस दोनों ही यहाँ पे निल है और एकदम life time free credit card है। मतलब इसको एज ए आप बैकअप कार्ड भी यहाँ पे यूज में ले सकते हो। इसके अलावा गाइस यहाँ पे जो सप्लीमेंट्री कार्ड की फीस होती है वो भी यहाँ पे निल होती है। सप्लीमेंट्री कार्ड क्या होता है, मान लीजिए आपकी एक क्रेडिट लिमिट अप्रूव हो गई तीन लाख रुपए की, अब आप चाहते हैं कि मैं अपने पेरेंट्स को भी कार्ड दिलवा दूं, तो गाइस आप अपनी ही लिमिट के अंदर एक और कार्ड उनको इश्यू करवा सकते हैं, अपने कितने भी फैमिली मेंबर को इश्यू करवा सकते हैं। तो आपके पेरेंट्स भी यूज कर सकते हैं, आपके ब्रदर सिस्टर आपकी वाइफ कोई भी यूज कर सकता है। लिमिट आपको मिली हुई है लेकिन यूज जो है पूरी की पूरी फैमिली कर रही है और सबके पास में अलग अलग कार्ड्स है। तो यहाँ पे जो सप्लीमेंट्री कार्ड्स होते हैं ना, इश्यू करने की जो फीस होती है वो भी यहाँ पे एकदम निल है। और गाइस मैं ये ऐसे ही नहीं बोल रहा, आप इसका पूरा का पूरा देख सकते हैं जो चार्जेस शीट होती है उसके अंदर आईसीआईसीआई बैंक का प्लैटिनम चिप जो क्रेडिट कार्ड है उसकी सब जगह यहाँ पे फीस यहाँ पे निल लिखी हुई है। तो गाइस बात करते हैं कि इसके रिवॉर्ड्स पॉइंट्स यहाँ पे कैसे काम करते हैं या कितने आपको रिवॉर्ड्स पॉइंट मिलते हैं। तो देखिए यहाँ पे ये एक entry level basically credit card है। तो आईसीआईसीआई यहाँ पे जो है बेसिकली आपको दो रिवॉर्ड्स पॉइंट देता है हंड्रेड रुपीज के स्पैन के ऊपर, रिटेल परचेज के ऊपर। और अगर आप कोई भी यूटिलिटी बिल का पेमेंट करते हैं तो उसके ऊपर एक पॉइंट यहाँ पे आपको प्रोवाइड करता है। आपका इस पॉइंट की यहाँ पे वैल्यू कितनी होती है, तो पॉइंट ट्वेंटी फाइव पैसा वैल्यू होती है, यानी जितने आप सौ रुपये अगर खर्च करेंगे तो पचास पैसा रुपए का आपको बेसिकली यहाँ पे रिवॉर्ड मिल रहा है। साथ में गाइस यहाँ पे डाइनिंग जो बिल्स होते हैं, इन्होंने ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रेस्टोरेंट के साथ में पार्टनरशिप कर रखी है, वहां पे आपको फिफ्टीन परसेंट का यहाँ पे ऑफ मिल जाता है, जिसके अंदर CCD, Pizza Hut, Mainland China, Easy Dinner करके बहुत सारी वेबसाइट है। कई बार आपको जोमेटो, स्विगी के ऊपर भी यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। और रिसेंटली मैंने इनका ये इजी डिनर वाला भी यहाँ पे जो है अवेल किया था और ये बहुत अच्छा ऑफर मुझे लगा। अब गाइस बात करते हैं फ्यूल परचेज की। देखिए इस क्रेडिट कार्ड के साथ में अगर आप पेट्रोल भरवाते हैं तो नॉर्मली क्रेडिट कार्ड में क्या होता है, अगर आप सौ रुपए का पेट्रोल भरवा रहे हैं तो उसके ऊपर वन परसेंट का आपका फ्यूल जो है सरचार्ज लग जाता है, यानी कि सौ रुपए प्लस वन परसेंट यहाँ पे चार्ज करता है क्रेडिट कार्ड। लेकिन गाइस यहाँ पे क्या होगा, यहाँ पे आपका जितना भी सरचार्ज लगेगा वन परसेंट का वो बेसिकली आपका वेव ऑफ हो जाएगा। और ध्यान रखिएगा ये केवल एचपीसीएल के पेट्रोल पंप के ऊपर एप्लीकेबल होगा, अगर वहीं से अगर आप पेट्रोल भराएंगे तभी आपका वन परसेंट का ये जो फ्यूल सरचार्ज होगा वो यहाँ पे सिंपली वेव ऑफ हो जाता है। और गाइस यहाँ पे भी जो है ट्रांजेक्शन की लिमिट दी गई है कि मैक्सिमम केवल फोर थाउजेंड रुपीज तक के पेट्रोल जो एक्सपेंसेस होंगे उसी में केवल आपका ये वन परसेंट जो है वेव ऑफ होगा। अब गाइस बात करते हैं इनके जो रिडीम होंगे पॉइंट्स वो यहाँ पे कैसे होंगे। तो देखिए अगर आप आईसीआईसीआई बैंक के कस्टमर तो, तो काफी आसान है, यहाँ पे आपको नेट बैंकिंग के अंदर रिडीम रिवॉर्ड्स पॉइंट का ऑप्शन मिल जाता है। और अगर आप आईसीआईसीआई बैंक के कस्टमर नहीं भी है तब भी आप अगर आपके ये कार्ड वगैरह मिल जाता है तो इन्होंने पेबैक के साथ में सिंपली पार्टनरशिप कर रखी है, तो अल्टीमेटली पेबैक की साइट के ऊपर जाकर आप अपने पॉइंट्स को रिडीम कर सकते हैं। तो यहाँ पे आपको बहुत सारी चीजें मिल जाती है, यहाँ पे आपको अमेजॉन फ्लिपकार्ट के वाउचर्स वगैरह मिल जाते हैं, आपको प्रोडक्ट्स भी यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं कि इतने पॉइंट्स के अगेंस्ट में आपको ये प्रोडक्ट मिल जाएगा। तो जितने भी आपके पॉइंट्स इकट्ठे होते रहेंगे उसके अगेंस्ट में आप यहाँ पे काफी सारी चीजें रिचार्जेस, ई वाउचर और प्रोडक्ट्स को यहाँ पे रिडीम कर पाएंगे। अब गाइस बात करते हैं चार्जेस और लेट फीस की। तो देखिए अगर यहाँ पे अगर आपने टाइम के ऊपर पेमेंट नहीं किया तो जितना भी आपका क्रेडिट कार्ड का बिल होगा उसके ऊपर three point four zero percent per month का रेट ऑफ इंटरेस्ट लगने वाला है। यानी अगर मैं साल की बात करूं ऑलमोस्ट चालीस टका का इंटरेस्ट रेट यहाँ पे हो गया, जो ऑब्वियसली बात है क्रेडिट कार्ड के ऊपर हमेशा हाई रहता है। इसके अलावा गाइस अगर आप कैश एडवांसेस भी अगर करवाते हैं, यानी कि अगर आप एटीएम से विड्रॉल करते हैं तो यहाँ पे उसके भी आपके चार्जेस लगेंगे। तो गाइस यहाँ पे क्या होगा, अगर आप एटीएम पे जाके विड्रॉल कराएंगे तो टू पॉइंट फाइव परसेंट उसका लगेगा, या फिर मिनिमम चार्जेस फाइव हंड्रेड रुपीज। यानी अगर आप कम अमाउंट भी करवाने जाएंगे तो आप ये समझ के चलिएगा पाँच सौ रुपये तो आपका चार्जेस लगने वाला ही है। इसलिए क्रेडिट कार्ड के साथ में कभी भी एटीएम से विड्रॉल आपको कैश एज ए नहीं करना चाहिए। इसी के साथ में गाइस ये लोग लेट फीस भी यहाँ पे चार्ज करेंगे अगर आपने टाइम के ऊपर पेमेंट नहीं किया, यानी इंटरेस्ट तो ये चार्ज कर ही रहा है, साथ में इन्होंने एक स्लैब बना रखी है। अगर यहाँ पे आपका पाँच सौ से पाँच हज़ार रुपये का बिल पेंडिंग है तो उसके ऊपर पाँच सौ रुपये की लेट फीस लगेगी। अगर पच्चीस से पचास हज़ार रुपये का है तो उसके ऊपर हज़ार रुपये का लेट फीस लगेगा। अगर मोर देन फिफ्टी थाउजेंड है तो मैक्सिमम बारह सौ रुपये का आपका लेट फीस यहाँ पे लगने वाला है। अब गाइस बात करते हैं इसके एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और डॉक्यूमेंट्स की। तो देखिए ये एक एंट्री लेवल आईसीआईसीआई बैंक का सबसे बढ़िया क्रेडिट कार्ड है। तो सिर्फ ढाई लाख की आपकी जो है बेसिक यहाँ पे इनकम होनी चाहिए सैलरी से या बिजनेस से। इसके अलावा अगर आपके पास में आईसीआईसीआई बैंक का अकाउंट है तो आप दस हजार रुपए की एफडी भी करवा के बिना कोई डॉक्यूमेंट्स के इस कार्ड को ऑर्डर कर सकते हैं। यहाँ पे आपको आइडेंटिटी प्रूफ और एड्रेस प्रूफ देना पड़ता है, जिसमें आप पैन आधार प्रोवाइड कर सकते हैं। इनकम प्रूफ में आपकी salary slip, form sixteen, ITR, bank statement वगैरह चल जाएगा। और गाइस आपका एक अच्छा क्रेडिट स्कोर भी यहाँ पे अगर होता है तो बहुत ही अच्छी बात है। इसके अलावा गाइस बताना चाहूंगा इस कार्ड को अप्लाई कैसे करना है, लिंक मैं आपको सिंपली डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। ऐसे गाइस इस लिंक को आप ओपन करेंगे, यहाँ पे आपका अप्लाई now का सिंपली यहाँ पे सेक्शन आता है, तो आपको सिंपली उसके ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद में गाइस यहाँ पे आपको बेसिक डिटेल्स करनी है, जैसे आपका नेम हो गया, आपका ईमेल एड्रेस, किस सिटी के अंदर आप रहते हैं। फिर जैसे आप थोड़ा सा फर्दर जाएंगे तो ये पूछेगा क्या आप एक सैलरी पर्सन है या फिर एक सेल्फ एम्प्लॉयड है। सैलरी है तो आपको अपनी सिंपली सैलरी बना बतानी है और जिस भी कंपनी के अंदर काम करते हैं वो आपको कंपनी का नाम डालना है। अगर सेल्फ एम्प्लॉयड है तो आपके बिजनेस का टर्नओवर कितना था लास्ट ईयर वो आपको बताना है। और अगर आप आईटीआर वगैरह फिलअप करते हैं तो आपको येस या फिर नो बटन के ऊपर क्लिक करके सिंपली आपको ये डिटेल जो है, बेसिक सी डिटेल जो है आपको सिंपली सबमिट करनी पड़ती है। सो गाइस जैसे आप ये डिटेल सबमिट करेंगे तो यहाँ पे लिखा हुआ जाएगा simply you are the eligible for the ICICI bank credit card. उसके बाद में गाइस इनकी टीम सिंपली आपको कॉन्टैक्ट करती है और अगर आप आईसीआईसीआई बैंक के कस्टमर है तो तो पेपरलेस पूरा प्रोसेस हो जाता है। अगर आप कस्टमर नहीं है तो सिंपली आपको कुछ जो मैंने आपको डॉक्यूमेंट्स बताया, इनकी टीम आपको कॉन्टैक्ट करती है और आपको ये डॉक्यूमेंट वगैरह सबमिट करते हैं और within the four to five days आपके पास में एक अच्छा खासा क्रेडिट कार्ड बनके जो है घर पे आ जाता है। साथ में गाइस इस कार्ड के अंदर एक एडिशनल लेयर जो है चिप भी लगी होती है, जो इसलिए इसको आईसीआईसीआई का प्लैटिनम क्रेडिट कार्ड बोला जाता है। तो ये आपको एक additional layer of the security provide करता है। कहीं पे भी आप पीओएस मशीन के अंदर स्वैप कराते हैं या फिर टैप एंड पे करते हैं तो वहां पे जो फ्रॉडुलेंट एक्टिविटीज वगैरह होती है उसके चांसेस होने बहुत ही कम हो जाते हैं। आईसीआईसीआई बैंक के अलावा गाइस अगर आप और क्रेडिट कार्ड में से रिकमेंडेशन पूछना चाहते हैं तो आप HSBC का ये कैशबैक क्रेडिट कार्ड अप्लाई कर सकते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग क्रेडिट कार्ड है, कोई भी यहाँ पे ज्वाइनिंग फीस नहीं है और डेढ़ परसेंट का कैशबैक मिलता है आप जो भी ऑनलाइन स्पेंडिंग करते हैं। अगर आप ऑफलाइन करेंगे तो वन परसेंट का कैशबैक मिलेगा। इसके अंदर एक एनुअल मेंबरशिप फीस है साढ़े सात सौ रुपये की, लेकिन वो भी यहाँ पे रिवर्सल है अगर आप एक लाख रुपये तक स्पेंड करते हैं तो। साथ में गाइस अप्लाई करने पर इसमें आपको अमेजन का पाँच सौ रुपये का वाउचर मिलता है, स्विगी का वाउचर मिलता है पाँच सौ रुपये का, सोनी लिव की आपको बारह महीने की मेंबरशिप वगैरह मिल जाती है, मिंत्रा के वाउचर मिलते हैं, आजियो के वाउचर मिलते हैं। साथ में गाइस इस क्रेडिट कार्ड की अच्छी बात क्या है, यहाँ पे आपको एयरपोर्ट के लॉन्च के एक्सेस वगैरह भी मिल जाते हैं डोमेस्टिक और इंटरनेशनल एयरपोर्ट्स के। इसके लिंक भी मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगा। इसके अलावा गाइस अगर आप बैंक ऑफ बड़ौदा के कस्टमर हैं या फिर आप बीओबी के ऊपर ज्यादा विश्वास रखते हैं कि ये सरकारी बैंक है, तो गाइस इसका भी एक बहुत ही अच्छा क्रेडिट कार्ड है जिसका नाम है simply prime BOB prime credit card. और गाइस ये वन परसेंट कैशबैक देता है और सबसे अच्छी बात है गाइस इसका कोई भी एनुअल चार्जेस नहीं है, कोई भी ज्वाइनिंग फीस नहीं है, बिल्कुल फ्री ऑफ the cost है, एकदम life time free of the cost है। तो गाइस ये बेसिकली आपको जितने भी आप हंड्रेड रुपीज स्पेंड करेंगे उसके ऊपर आपको वन रिवॉर्ड पॉइंट स्पेंड यहाँ पे जो है प्रोवाइड करता है। इसके अलावा इनके कुछ सेलेक्टेड मर्चेंट्स भी है जहाँ पे आपको ये दो रिवॉर्ड पॉइंट्स भी यहाँ पे ऑफर करता है। और गाइस अच्छी बात यह है इस क्रेडिट कार्ड को अप्लाई करने के लिए आपको कोई भी डॉक्यूमेंट देने की जरूरत नहीं है, बस पंद्रह हजार रुपये या उससे ज्यादा की आपको एफडी करानी पड़ेगी और without any kind of the income proof आप यहाँ पे इस क्रेडिट कार्ड के लिए अप्लाई कर सकते हैं। साथ में गाइस इस कार्ड के अंदर भी आपको तीन life time free add on cards और मिल जाएंगे जो सप्लीमेंट्री कार्ड्स वगैरह होते हैं, और इन बिल्ड आपको जो एक एक्सीडेंटल डेथ कवर भी यहाँ पे मिल जाता है। इसके अलावा गाइस एक एयू बैंक का भी यहाँ पे एक life time free credit card है लिट क्रेडिट कार्ड के नाम से। और अच्छी बात यह इस क्रेडिट कार्ड को आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हैं। फीचर्स की बात करूँ यहाँ पे आपको ten X five X rewards points मिलते हैं जितने भी आप ऑनलाइन स्पेंडिंग करेंगे। और ऑफलाइन की बात करूँ तो वहाँ पे भी आपको सेम काइंड ऑफ the यहाँ पे रिवॉर्ड्स पॉइंट मिलते हैं। और यहाँ पे अच्छी बात यह यहाँ पे आपको प्लान चूज करना पड़ता है कि किस प्लान के साथ में आप जाना चाहते हैं, कितने रिवॉर्ड्स पॉइंट्स आप कमाना चाहते हैं। फीस और चार्जेस की बात करूं तो भाई कोई भी चार्जेस नहीं है, ना ही कोई ज्वाइनिंग फीस है, ना ही कोई एनुअल मेंबरशिप फीस है, एकदम purely life time free credit card है जिसको आप अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे कस्टमाइज कर सकते हो। इसके अलावा गाइस इंडसइंड बैंक भी यहाँ पे काफी अच्छे क्रेडिट कार्ड ऑफर्स करता है और इसके अंदर इसका एक प्लैटिनम कार्ड है जो हम लोगों ने आईसीआईसीआई बैंक का देखा, same kind of the card है और ये भी एकदम life time free credit card रहता है आपका। यहाँ पे आपको 1.5 रिवॉर्ड्स पॉइंट मिलते हैं एवरी 150 स्पेंड्स के ऊपर और इसके अंदर आपको एक इंश्योरेंस कवर भी मिल जाता है। तो गाइस इन सभी क्रेडिट कार्ड्स के अप्लाई के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रहा हूं। अपना एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया और इन सभी के बेनिफिट्स एक बार यहाँ पे जरूर चेकआउट कीजिएगा। Thank you guys, thank you very much.